नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं how to learn astrology YouTube channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज हम आपको आपके ही घर में मौजूद कुछ ऐसी वस्तुओं का उपाय बताएंगे जिन्हें करने से आप जो भी आप अपने मन में चाहते हैं वह सभी चीजें आपको प्राप्त हो जाएंगी। दोस्तों, हमारे घर में बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो कि कई ग्रहों का प्रतिनिधित्व करती हैं, जिनका प्रयोग करने से सभी ग्रह आपकी कुंडली में जो मौजूद हैं वह मजबूत हो जाते हैं और जब भी वह ग्रह आपकी कुंडली में जो होते हैं वह मजबूत हो जाते हैं तो आपकी जिंदगी में जो भी आप चाहते हैं वह आप प्राप्त कर पाते हैं। दोस्तों, ऐसी एक चीज है जो कि आपके रसोई में बहुत ही आसानी से मिल जाती है, जिसे काली मिर्च कहते हैं। दोस्तों, काली मिर्च वैसे भी बहुत उपयोगी होती है। आपके आयुर्वेदिक उपायों में व नुस्खों में इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों, जीवन में कभी-कभी ऐसा समय आता है जब आपको लगता है कि आप समस्याओं से पूरी तरह घिर गए हैं। आपके चारों ओर समस्याएं ही समस्याएं होती हैं, इनसे निकलने का रास्ता कहीं भी नजर नहीं आता है। लेकिन दोस्तों, कुछ ज्योतिष शास्त्र में बताए गए ऐसे छोटे-छोटे से उपाय हैं जिन्हें अगर आप कर लेते हैं तो यकीन मानिए कि आपका जीवन ही बदल जाता है। जाता है। इसके अलावा इसका तंत्र मंत्र व ज्योतिष शास्त्र में भी बहुत उपयोग किया जाता है। इसकी महत्वता का वर्णन करेंगे तो ये वीडियो छोटी पड़ जाएगी, इसीलिए आज हम आपको केवल इसके कुछ खास उपायों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आप भी ऐसी और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके शेयर अवश्य करें और कमेंट में लिखें जय बजरंगबली, क्योंकि दोस्तों हम ऐसी वीडियो हर रोज लाते रहते हैं ताकि आप अपने जीवन में खुशहाली ला सके और जी सकें एक खुशी भरा जीवन। दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आप या आपके घर पर किसी का ऊपरी साया है, किया कराया है या किसी ने कोई टोना टोटका कर दिया है, या फिर अगर साधारण भाषा में कहें कि आपको लगता है कि आपके घर में कोई नेगेटिव एनर्जी है, आपके घर में आपको प्रवेश करते ही ऐसा महसूस होता है, घर खाली खाली महसूस होता है, घर में बिना चाहे कलेश हो जाते हैं या फिर आए दिन लड़ाई झगड़े चले ही रहते हैं, तो आप समझ लीजिए कि आपके घर में कोई नेगेटिव एनर्जी है या फिर कोई ऊपरी साया या किसी का किया कराया है। इसके लिए आप क्या करें कि आप अपने घर के मुख्य जो आपका बरामदा होता है यानी कि चौक होता है, जैसे लॉबी भी कहते हैं, वहां पर बीचों बीच आप एक स्टील की कटोरी में या फिर पीतल की कटोरी में या पीतल के किसी भी बर्तन में चार काली मिर्च के दाने आप वहां पर रख दीजिए। जब भी आपके घर में कोई भी व्यक्ति, आपके घर का व्यक्ति हो या फिर आपके घर से बाहर का व्यक्ति हो, जब भी आपके घर में प्रवेश करेगा तो उसकी सभी नेगेटिव एनर्जी वह काली मिर्च अपने अंदर अवशोषित कर लेगी और अगले दिन आप इन दानों को उठा करके अपने घर से बाहर किसी भी जल में प्रवाहित कर दें या फिर किसी भी बड़े पेड़ के नीचे आप इसे रख आएं। और ये उपाय तब तक करते रहें जब तक कि आपको ऐसा लगता रहे कि आपके घर में कोई नेगेटिव एनर्जी है या फिर ऊपरी साया है। दोस्तों, काली मिर्च वैसे भी शुक्र और चंद्रमा का प्रतिनिधित्व करता है। शुक्र और चंद्रमा का कारक माना जाता है और चंद्र का सीधा संबंध आपके मन से होता है। जिसकी कुंडली में चंद्रमा मज़बूत है, उसका मन मज़बूत होता है और जिस किसी व्यक्ति का भी मन मज़बूत होता है, उसके वश में होता है, उसे सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक पाता है। वहीं अगर शुक्र की बात करें तो यह आपके भोग विलास से संबंध रखता है, यानी कि आपकी ज़िंदगी में ऐश और आराम की वस्तुओं से इसका सीधा संबंध होता है। जब आपकी कुंडली में चंद्रमा मज़बूत होता है तो आपकी ज़िंदगी में ऐश और आराम दिलाने वाली घर, वाहन आदि सुख दिलाने वाली वस्तुओं की कभी भी कमी नहीं होती है। दोस्तों, अगर आप भी अपने जीवन में सभी प्रकार की भोग विलास की वस्तुओं का आनंद लेना चाहते हैं, ऐश और आराम और पैसे में अगर आप खेलना चाहते हैं तो आप क्या करें कि जब भी आप प्रतिदिन अपने घर से किसी कार्य के लिए निकलें या फिर घर से बाहर निकले, उससे पहले अपने घर छोड़ने से पहले आप दो काली मिर्च के दाने अपने मुँह में चबा लें। चबाने से पहले दोस्तों उसे अपने सीधे हाथ में रख करके ओम सह शुक्राय नमः इस मंत्र का एक बार जाप करके इसे अपने मुँह में डाल लें और चबाते हुए अपने घर से निकल जाएँ। यदि स्त्रियाँ इस उपाय को कर रही हैं और उन्हें कहीं घर से बाहर नहीं जाना है तो सुबह प्रातःकालीन उठ करके अपने सभी नित्य कर्मों से निर्वृत होकर के स्नान आदि करके इस मंत्र का जाप करके चबा लें और उसके बाद अपने घर के अन्य कार्य करें। देखते ही देखते आप पैसों और ऐशो आराम की ज़िंदगी में आत्मनिर्भर हो जाएँगे। हर प्रकार के भौतिक सुख आपको प्राप्त होने लगेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।